इस वीडियो में हम देखने वाल है क्लास 10th के exercise 3.4 के question number 2 के part 1 को यहाँ पर हमसे बोला गया है कि जो भी problem हमें given है उसको पहले convert करना है pair of linear equation में उसके बाद उसको solve करना है elimination method से तो यहाँ पर हमसे बोला गया है if we add 1 to numerator and subtract 1 from denominator a fraction reduces to 1 it becomes 1 by 2 if we only add 1 to the denominator what is the fraction मतलब की एक fraction है अगर हम उसके numerator में 1 को add कर देते हैं यानि जोड़ देते हैं और उसके denominator में से 1 को subtract कर देते हैं तो जो fraction उसकी value हो जाती है 1 और यही fraction 1 by 2 में convert हो जाएगी यानि 1 by 2 के बराबर हो जाएगी अगर स्रिफ denominator में 1 add गिया जाता है ठीक है हमें बताना है कि यह fraction क्या है तो माल लेत की जो numerator है वो x है और जो denominator है वो y है तो आप जानते होगी जो fraction होती है उसमें उपर वाले को हम numerator बोलते हैं और नीचे वाले को denominator मतलब fraction की form क्या होती है numerator divided by denominator तो यहां से हमने क्योंकि numerator को x माना है यानि की हो जाएगा x divided by denominator को हमने y माना है यानि x by y हो जाएगी fraction की value ठीक है अब बात करते है according to question मतलब question के इसाफ से क्या है question में बोला गया है कि हमें add करना है एक numerator मे numerator हमारा क्या है x तो हम x में add कर देंगी ठीक है जैसे से question में बोला हम वैसे वैसे करते जाएगे तो यहां पर देखिए यह मैंने numerator में one add कर दिया इसके बाद हमसे बोला क्या था कि denominator में से एक subtract करो ठीक है भाई denominator में y है y में से एक subtract कर दिया ऐसा करने से जो fraction है वो कितने में reduce जाए यानि क्या हो जाती है one तो यहां इसकी value कितनी जाएगी one हो जाएगी ठीक है यह case one है एक बात और हमसे बोली गई उसकी बाद हम बाद में करेंगी यह क्या हमारा case one first case है तो यहां पर देखिए इसको हम simple convert करने के लिए क्या करेंगे इसको यहां से यहां पर लाएंगे multiply में ठीक ना minus y में बराबर minus one अपनी जगा यह plus one इधर जाएगा तो minus one में जाएगा तो x minus y बराबर अब देखिए दोने के निसान एक जैसे हैं तो जूड़ जाएंगे one और one two one निसान वही रहेगा यह नहीं minus two तो यह मिली हमें question number one अब इसी question में एक और case है ठीक है according to question case two क्या है उसक या निकि x उसमें आपको कुछ नहीं करना जो denominator है y उसमें आप अगर one add करो तो जो fraction है वो हो जाती है one divided by two यह case two के हिसाब से ठीक है जो हमें दूसरी बात बताए गई थी तो यहाँ फिर से हम वही करेंगे cross multiply two into x क्या हो जाएगा two x हो जाएगा बराबर y plus one इधर जाएगा multiply में one से multiply हो रहा है तो y plus one into one y रहेगा कोई फरक नहीं पड़ेगा तो यहाँ से क्या हो जाएगा two x y आएगा यहाँ पर minus में बराबर plus one तो अपनी जिकांब बचा है ठीक है तो यहाँ से हो गया two x y minus में बराबर यहाँ यह हो गया हमारी equation number two अब क्योंकि हमें इसको solve करना है elimination method से तो elimination method मैं आपको पिछली वीडियो में बता चुका हूँ कि हम क्या करते हैं किसी भी variable का कोई एक coefficient आप बराबर कर दो जैसे कि y का कर दो या फिर x का कर दो तो यहाँ पर देखिए y का coefficient कितना है minus कुछ ने तो one यहाँ भी minus one तो यह तो coefficient पहले से बराबर हम मेहनत क्य है ठीक है तो यहाँ पर हम क्या करेंगे क्योंकि दोनों के coefficient जो है वो minus one minus one है निसान एक जैसे हैं तो हम घटाएंगे ताकि वो निसान अलग-अलग हो जाए और कट जाएं तो यहाँ पर देखिए मैंने लिखा equation number one minus equation number two equation number one क्या है वो उपर लिखेंगे x minus y is equal to minus two है और जो two है क्योंकि हम minus करना है तो हम नीचे लिखेंगे तो हो जाएगा two x minus y बराबर में कितना बचा हुआ है plus one क्योंकि हम subtract कर रहे है तो हम निसान बदलते हैं plus है यहाँ पर two के आगे तो यह minus हो जाएगा y के आगे minus है यह plus हो जाएगा one के आगे plus है यह minus हो जाएगा हम निसान के बाद देखिए क्या होगा यहां पर minus y से plus y cancel out हो गया यहां पर x जो है plus का है यहां जो 2x है यह minus का है निसान अलाग अलागे तो हम घटाएंगे तो 2 में से कुछ नहीं कोफिशन तो 1 समझो 2 में से 1 गया तो 1 बचा यानि कि 2x minus 1x 1x बचा त्यूंकि 2 में से घटा है तो नि निसान इसका लगीगा यानि minus x is equal to यहां पर 2 क्या अगे minus है 3 एक क्या अगे minus है तो इनको हम जोड़ेंगे 2 और 1 कितना हो गया 3 निसान वही रहेगा ठीक है minus से minus cancel हुआ तो क्या है हमारे पास x की value में मिल गई 3 अब जो यह आपको x की value 3 मिली है यह आप किसी में भी put कर दो आपको answer मिल जाएगा चाया आप equation 1 में put करो चाया आप equation 2 में put करो तो यहां में लिख रहा हूँ put x is equal to 3 in equation 2 मैं 2 में put कर रहा हूँ ठीक है तो 2 क्या है हमारे पास 2x minus y बहले मैं copy कर रहा हूँ ठीक है is equal to 1 अब यहां पर x की जगा में 3 लिखना है यहां कि 2 into max x की जगा 3 आ 2 3 जग इतना हो गया 6 minus y is equal to 1 तो minus y को अब इस्तरफ ले आओ यह plus y हो जाएगा 6 अपनी जगा और 1 को इस्तरफ ले जाओ ठीक है तो 6 minus 1 कितना हो गया 5 तो y की value कितनी हो गई 5 अब बात करते है fraction की क्योंकि हमें तो यह बताना था कि fraction कितनी ठीक है तो fraction कितनी थी x divided by y ठीक है तो इस वीडियो में इतना ही बाकी की वीडियो के लिंक आपको इस वीडियो के description में मिल जाएंगे तो आप वहाँ से देख सकते हैं ठीक है तो अगर आपका वीडियो अच्छी लगी है तो इसको like करें share करें और इस चैनल को subscribe करें thanks for watching मिलते हैं फिर अगली वीडियो में त